Hello and Welcome to Get Admission Myself Imanchu और इस वीडियो में हम बात करेंगे डैली के अंदर सबसे ज़ादा डिमांड की जाने वाली यूनिवर्सिटी के बारे में तो मेंली दो यूनिवर्सिटी सबसे ज़ादा डिमांड की जाती है एक तो डैली यूनिवर्सिटी जिसका आप सबको पता ही है और उसके बाद आती है गुरू गोविन सिंग इंदरपरस्त यूनिवर्सिटी डैली के अंदर सबसे ज़ादा डिमांड की जाने वाली यूनिवर्सिटी में से एक है IPU इस वीडियो में हम बात करें IPU के admission process के बारे में, direct admission process के बारे में और बहुत सारे courses के बारे में, बहुत सारे colleges के बारे में जो की IPU के अंडर आते हैं, Delhi के अंडर आप उनमें admission ले सकते हैं So let's get started इतना तो आप सभी को पता ही होगा कि IPU के admission लेने के लिए आप सभी को एक registration form फिल करना होता है, जो की IPU ने पहले ही भरवा दिया है, अगर हम बात करें BBA, BCA courses के बारे में, तो उन सब के exam IPU University ने ले लिये हैं, और इसके अलावा बी टेक में admission लेने के लिए आपको IPU के तो आप eligible हैं IPU University के अंदर admission लेने के लिए, तो चलिए अब हम बात करते हैं, IPU के अंदर कौन कौन से college available है, सबसे पहला जो college है, IPU का main campus यानि USIT जो की आप सब जानते ही होगे, डेली द्वारका में located है, ये college IP University का main campus है, इसके अलावा गर हम बड़े-बडे colleges की बात करें, उसमें आते हैं, महराजा अगर सेन college जो की एक बहुत चांदार college है, महराजा सूरजमल college बड़ा ही मतलब बहतरीन college में से एक, उसके बाद भारतिय विद्धापीट, भगवान परशुराम, गुरु तेक बहादूर, नोर्दन इंडिया, जिम्स, ग्रेटर नोईडा, और इ जो college भी मैंने बताएं, आपको इन में B.Tech में admission मिल सकता है, और B.Tech के लिए सबसे best college माने जाते हैं, ऐसा नहीं कि इन में बस B.Tech होती है, इसके अलावा इहां पर B.L.B., B.J.M.C., B.B.A., B.C.A., सारे courses कराएं जाते हैं, और B.B.L.B. के लिए भी admission open है, अभी अगर आप admission ल जादा डिमांड जो होती है, वो B.Tech के लिए होती है, students चाहते हैं कि इन colleges में उनको admission मिल जाए, किसी के marks कम रह जाते हैं, किसी की J.M.A. की percentile कम रह जाती है, क्योंकि ये college में admission लेना कुछ आसान बात नहीं, तो इन में कुछ ना कुछ कमी रह जाती है, इसलिए students चाहते हैं IPU के colleges के अंदर हो जाए, तो अगर आपने IPU का registration form फिल किया है, और अपनी J.M.A. का exam भी दिया है, तो आप अप्रोच कर सकते हैं, इन colleges में admission लेने के लिए, और हाँ, अगर आपको इन colleges में admission मिल जाता है, तो आपकी college life के साथ साथ आपका career भी बड़ा successful होने वाला है, अब आप बात करते हैं, हमारी वीडियो की next segment के बारे में, यानि placement के बारे में, आप सभी ने सुना ही हुआ है, डेली के अंदर top university में से एक university, IP University है, इन colleges में admission अगर आपको मिल जाता है, तो आप successfully अपना career अच्छा बना सकते हैं, और in colleges का नाम उचा placement की वज़े से ही हुआ है, तो आप बात करते हैं, अपनी next segment के बारे में, यानि direct admission के बारे में, तो जी हाँ, आप इन colleges में direct admission भी पा सकते हैं, अगर आपके थोड़े भात marks कम रह जाते हैं, पर सेंटेल कम रह जाती है, 12 सकम रह जाते हैं, तो उन सभी चीजों के लिए आप हमें नीचे comment section में पूच स आ रहे हैं तो आप अपना question जरूर पूछेगा अगर आपको IPU के अंदर admission लेना है तो आप message जरूर कीजिएगा तो गाइस इस वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में और हाँ आप सबसे एक मेरा question है कि आप next वीडियो किस किस कोलेजिस के बारे में चाह दें मैं आपके लिए ऐसे ही कोलेजिस डिव्यू की वीडियो लाता रहूंगा पेश करता रहूंगा तब तक के लिए अपना ख्याल रखें हुआ है